Hello students, welcome to MOS classes, आज हम 7th class Math NCRT के chapter number 8 की exercise 8.3 के question number 1 को solve करेंगे First question में हमसे कहा गए students, tell what is the profit or loss in the following transactions इस question में हमें 4 parts दिये गए students और हमें ये बताना है कि उनमें profit हुआ है या loss हुआ है Also find profit percent or loss percent in each case इसका ये मतलब है students कि इन 4 parts में हमें profit percent और loss percent भी find करके दिखाना है याद रखेगा students कि अगर profit होगा तो हम profit percent find करके दिखाएंगे और अगर loss होगा तो हम loss percent find करके दिखाएंगे ए पार्ट में हमसे कहा गए students gardening shears bought for rupees 250 and sold for rupees 325 gardening में जो कैंची यूज होती है उन्हें gardening shears कहते है students तो यहाँ पर हमसे ये कहा गया है कि rupees 250 में gardening shears को bought किया गया यानिके खरीदा गया और rupees 325 में gardening shears को sold किया गया यानिके बेचा गया अब यहाँ पर हमें दो चीजे find करनी है students एक तो यह कि यहाँ पर profit हुआ है या loss हुआ है और अगर profit हुआ है तो हमें profit percent भी find करके दिखाना है और अगर loss हुआ है तो हमें loss percent भी find करकर दिखाना है अब इसके solution में हम रिखेंगे CP यानिके cost price is equal to rupees 250 और उसके बाद हम रिखेंगे SP यानिके selling price is equal to rupees 325 CP का मतरब होता है students कि किसी चीज को आपने कितने पैसों में खरीदा और SP का मतरब होता है कि किसी चीज को आपने कितने पैसों में बेचा इस exercise की basic वीडियो में हमने आपको यह समझाया था students कि एगर SP बढ़ा होता है CP से यानि कि एगर selling price बढ़ा होता है cost price से तो profit होता है और profit कैसे निकालते है students अगर आप SP में से minus कर देते हैं CP को तो आपको profit मिलता है तो यहाँ पर हम रिखेंगे profit is equal to SP minus CP अब यह profit यहाँ पर as it is आएगा is equal to का sign भी as it is आएगा SP की जगा यहाँ पर हम रिखेंगे 325 minus का sign as it is आएगा और CP की जगा यहाँ पर हम रिखेंगे 250 जब आप 325 में से minus करेंगे 250 को तो आपको मिलेगा 75 तो यहाँ पर आप रिखेंगे rupees 75 तो profit आगया है rupees 75 अब हम profit percent find करेंगे तो profit percent का formula होता है profit percent is equal to profit upon CP multiply by 100 और उसके बाद यहाँ पर percentage का symbol आता है profit की जगा यहाँ numerator में हम रिखेंगे 75 और CP की जगा यहाँ denominator में हम रिखेंगे 250 multiply का sign as it is आएगा और 100 भी as it is आएगा और उसके साथ हम percentage का symbol लगाएंगे अब ध्यान से देखे students कि इस 0 से यह 0 कट जाएगी अब ध्यान से देखे students कि 75 और 25 को आपस में sold किया जा सकता है क्योंकि यह दोनों ही numbers 5 की table में आते हैं तो हम इन दोनों numbers को 5 से काटेंगे अब देखेंगे 5 1 दा 5 7 में से 5 गया 2 बचा 2 and 5 25 5 5 दा 25 और यहाँ पर देखेंगे 5 5 दा 25 अब देखे students कि 15 और 5 को भी आपस में sold किया जा सकता है क्योंकि यह दोनों ही numbers 5 की table में आते हैं तो हम इन दोनों numbers को 5 से काटेंगे अब देखेंगे 5 1 दा 5 और यहाँ पर देखेंगे 5 3 दा 15 अब यहाँ पर बचा 3 multiply by 10 तो जब आप 3 को multiply करेंगे 10 से 30% हमें मिल गया है 30% B part में हमसे कहा गया है A refrigerator bought 4 रूपीज 12,000 and sold at रूपीज 13,500 इसका यह मतलब ए students कि एक refrigerator को रूपीज 12,000 में खरीदा गया और रूपीज 13,500 में बेचा गया तो इसके solution में हम लिखेंगे CP is equal to रूपीज 12,000 और उसके बाद हम लिखेंगे SP is equal to रूपीज 13,500 यहाँ पर आप देख सकते है students कि selling price cost price से बड़ा है तो यहाँ पर हम लिखेंगे SP greater than CP और जब SP बड़ा होता है CP से तो हमें profit मिलता है तो यहाँ पर हम लिखेंगे profit is equal to SP minus CP यानि कि अगर आप SP में से minus करेंगे CP को तो आपको profit मिलेगा SP की जगा यहाँ पर हम लिखेंगे 13,500 minus का sign HD आएगा और CP की जगा यहाँ पर हम लिखेंगे 12,000 जब आप 13,500 में से minus करेंगे 12,000 को तो आपको मिलेगा 1,500 तो यहाँ पर आप लिखेंगे रुपीज 1,500 तो profit हमें मिल गया है रुपीज 1,500 अब हम profit percent निगा लेंगे students तो यहाँ पर हम लिखेंगे profit percent is equal to profit upon cp multiply by 100 और यहाँ पर percentage का symbol आएगा profit की जगा यहाँ पर हम लिखेंगे 1,500 और upon में cp की जगा यहाँ पर हम लिखेंगे 12,000 multiply का sign यहाँ पर as it is आएगा 100 भी यहाँ पर as it is आएगा और percentage का symbol भी यहाँ पर as it is आएगा अब ध्यान से देखेंगे students कि इन दो 0 से यह दो 0 कट जाएंगी और इस 0 से यह 0 कट जाएगी अब यहाँ पर बचा 150 और upon में बचा 12 तो यहाँ पर हम लिखेंगे 150 upon 12 अब ध्यान से देखे students कि 150 और 12 को आपस में सोल किया जा सकता है क्योंकि यह दोनों ही numbers 2 की table में भी आते हैं 3 की table में भी आते हैं और 6 की table में भी आते हैं तो आप इन दोनों numbers को 2 से भी काट सकते हैं 3 से भी काट सकते हैं और 6 से भी काट सकते हैं हम इन दोनों numbers को 6 से काटेंगे अब देखे students 6 to the 12 और यहाँ पर देखिए 6 to the 12 15 में से 12 गया 3 बचा 3 and 0 30 6 5 दा 30 अब यहाँ पर numerator में बचा 25 और denominator में बचा 2 तो यहाँ पर हम लिखेंगे 25 upon 2 और जब आप 25 को 2 से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा 12.5 तो यहाँ पर आप लिखेंगे 12.5% तो यहाँ पर profit percent हमें मिल गए students 12.5% अब हम आपको यह समझाएंगे students कि 25 को 2 से डिवाइड कैसे करते हैं अब देखें यहाँ पर आप लिखेंगे 25 और इसे आप टिवाइड करेंगे 2 से अब यहाँ पर हम लिखेंगे 1 देखें students 2 वंदा 2 होता है तो यहाँ पर 2 आ जाएगा 2 से 2 कैंसल हो जाएगा यहाँ पर यह 5 है इस 5 को यहाँ पर हम कैरी कर लेंगे 2 to the 4 होता है students तो यहाँ पर हम लिखेंगे 2 2 to the 4 यहाँ पर 4 आएगा 5 में से 4 मैनिस करेंगे तो आपको मेरेगा 1 अब यहाँ पर remainder में बचा 1 और यह 1 इस 2 से छोटा है तो यहाँ पर हम decimal लगाएंगे और यहाँ पर 0 आएगी अब यह 10 बन गया 2 5 दा 10 होता है तो यहाँ पर हम लिखेंगे 5 और यहाँ पर आएगा 10 क्योंकि 2 5 दा 10 होता है 10 में से जब आप 10 को माइनस करेंगे तो यह पूरी तरह से कट जाएगा तो जब हमने 25 को 2 से डिवाइड किया तो हमें answer मिला 12.5 तो B part का profit है Rs.1,500 और profit percent है 12.5% C part में हम से कहा गया है A cupboard bought for Rs.2,500 and sold at Rs.3,000 तो इसके solution में हम लिखेंगे students CP is equal to Rs.2,500 and SP is equal to Rs.3,000 यहाँ पर आप देख सकते है students के SP CP से बड़ा है तो यहाँ पर हम लिखेंगे SP is greater than CP और जब SP बड़ा होता है CP से तो profit होता है और profit हम कैसे निकालते हैं Profit is equal to SP minus CP SP की जगा यहाँ पर हम लिखेंगे 3000 minus का sign as it is आएगा और CP की जगा यहाँ पर हम लिखेंगे 2500 और जब आप 3000 में से minus करेंगे 2500 को तो आपको मिलेगा 500 तो यहाँ पर आप लिखेंगे rupees 500 तो profit हमें मिल गया है rupees 500 अब क्योंकि हमें यहाँ पर profit मिला है तो हम profit percent भी find करेंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे profit percent is equal to profit upon CP multiply by 100 और यहाँ पर percentage का symbol आएगा profit की जगा numerator में हम लिखेंगे 500 और CP की जगा denominator में हम लिखेंगे 2500 multiply का sign as it is आएगा 100 भी as it is आएगा और यह percentage का symbol भी यहाँ पर as it is आएगा अब ध्यान से देखिए students के यह 20 और यह 20 आपस में cut जाएंगी अब यहाँ पर देखिए students 500 और 25 को आपस में solve किया जा सकता है क्योंकि यह दोनों ही numbers 5 की table में आते हैं तो हम इन दोनों numbers को 5 से काटेंगे अब देखिए 55 दा 25 और यहाँ पर देखिए 51 दा 5 दो 0 बची वो दो 0 यहाँ पर आजाएंगी अब 100 और 5 को भी आपस में solve किया जा सकता है क्योंकि यह दोनों ही numbers 5 की table में आते हैं तो हम इन दोनों numbers को 5 से काटेंगे अब देखिए 51 दा 5 और यहाँ पर देखिए 5 तूदा 10 यह 0 बचा यह 0 यहाँ पर आ जाएगा अब यहाँ पर बचा 20 तो यहाँ पर हम रिखेंगे 20 परसेंट तो profit परसेंट हमें मिल गया है 20 परसेंट डी पार्ट में हमसे कहा कि students यानि कि एक skirt को रूपीज 250 में खरीदा गया और रूपीज 150 में बेचा गया तो इसके solution में हम रिखेंगे CP is equal to रूपीज 250 and SP is equal to रूपीज 150 यहाँ पर आप देख सकते students कि CP SP से बड़ा है तो यहाँ पर हम रिखेंगे CP is greater than SP याद रखेंगे students कि जब भी cost price यानि के CP बड़ा होता है selling price यानि के SP से तो loss होता है तो loss निकालने के लिए यहाँ पर हम रिखेंगे loss is equal to CP minus SP याद रखेंगे students कि profit निकालने के लिए हम लिखते हैं SP minus CP और loss निकालने के लिए हम लिखते हैं CP minus SP CP की जगा यहाँ पर हम लिखेंगे 250 minus का sign as it is आएगा और SP की जगा यहाँ पर हम लिखेंगे 150 और जब आप 250 में से minus करेंगे 150 को तो आपको मिलेगा 100 तो यहाँ पर आप लिखेंगे rupees 100 तो loss हमें मिल गया है rupees 100 अब क्योंकि यहाँ पर हमें loss मिला है तो हम loss percent भी find करेंगे loss percent find करने के लिए हम लिखेंगे loss percent is equal to loss upon CP multiply by 100 और यहाँ पर percentage का symbol लाएगा loss की जगा यहाँ पर numerator में हम लिखेंगे 100 upon में CP की जगा यहाँ पर हम लिखेंगे 250 multiply का sign as it is आएगा 100 भी यहाँ पर as it is आएगा और percentage का symbol भी यहाँ पर as it is आएगा अब ध्यान से देखें students कि इस एक 0 से यह एक 0 कट जाएगी अब देखिए 100 और 25 को आपस में sold किया जा सकता है क्योंकि यह दोनों ही numbers 5 की table में आते हैं तो हम इन दोनों numbers को 5 से काटेंगे अब देखिए 55 दा 25 और यहाँ पर देखिए 52 दा 10 यह 0 बचा यह 0 यहाँ पर आ जाएगा अब 20 और 5 को भी आपस में sold किया जा सकता है क्योंकि यह दोनों ही numbers 5 की table में आते हैं तो इन दोनों numbers को हम 5 से काटेंगे अब देखिए 5 दा 5 और यहाँ पर देखिए 5 for the 20 अब यहाँ पर बचा 4 multiply by 10 जब आप 4 को multiply करेंगे 10 से तो आपको मिलेगा 40 तो यहाँ पर आप लिखेंगे 40 और यह percentage का symbol यहाँ पर as it is आएगा तो loss percent हमें मिल गया है 40% तो d part में loss हमें मिला है rupees 100 और loss percent हमें मिला है 40% I hope students आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक शेर और सबस्क्राइब कीजिए थैंक यू